राज्य सभा में शपत ग्रहर के वक्त उस वक्त एक तस्वीर पर सभी का ध्यान गया जिस सक्सदन में जोतरा दिते सिंध्या और दिगविजय सिंग की मुलाकात हुई इस दोरान दोनों ने एक दूसरे का अभिवादन किया लेकिन अभिवादन की तस्वीर के बीच भी दोनों की अदावत और इसके पीछे की कहानी फिर सितासा हो गई राज्य सभा में 49 निर्वाचित सदस्यों ने शपत ग्रहे की इस दोरान राज्य सभा से एक दिल्चस्प तस्वीर भी सामने आई जब सभी सांसच शपत ले रहे थे तो एक मौका ऐसा भी आया जब जोतरा दित सिंध्या और दिगविजय सिंग का आमना सामना हुई दोनों ने मास्क पहना हुआ थे जब सिंध्या और दिगविजय का आमना सामना हुआ तो दोनों ने एक दूसरे का सामने हाथ जोड़कर अभिवादन किया दोनों ने था जब एक दूसरे का अभिवादन स्विकार कर रहे थे उस वक्त वहां राज्य सभा में नेता विपक यानि मध्यप्रदेश से आते इसी साल मार्च महीने में जब सिंधिया ने कमलनाथ सरकार के खिलाफ मोर्चा खुला तो दिगविजय ने खुले तोर पर कमलनाथ कर समर्थन किया कॉंग्रस से सिंधिया की पगावत के पीछे एक वजय राज्जी सभाद सीट भी थी जिस पर चुनकर दिगविजय सिंग आये है दरसल सिंधिया चाहते थे कि राज्जी सभाद सीट पर उनका नाम प्राथमिक्ता पर रखा जाए लेकिन पार्टी ने उनकी जगह प्रजय सिंग को ही तरजीह दी थी इससे भी सिंधिया खफा थी और इसकी वज़े से रेश की सियासत का गणित कुछ इसका दर बिगड़ा कि कॉंग्रस के हाथ से एमपी की सत्ता निकल दी इसके बाद जब राज्जी सभा चुनाओ का नंबर आया तो सिंधिया को कोखो भी श्रीवराज सिंग के कैबिनेट में बड़ी भागिदारी दी गए टीम न्यूजस स्टेट